बच्चो मेरे पास एक बर्तन है और मेरे हाथ में पांच रुपय का सिक्का है अब इस सिक्के और इस बर्तन की सहता से मैं आपके सामने एक मज़ेदार क्रिया कलाब करने वाली हो तो सबसे पहले सिक्के को इस बर्तन में डालते हैं बच्चो आप देख सकते हैं आपको इस बर्तन में ये शिक्का बिलकुल स्पष्ट दिखाई दे रहा है यदि हम कैमरे को इस शिक्के से धीरे-धीरे दूर करें तो आप देखेंगे ये शिक्का आपकी आखों से ओझल होने लगेगा अब देख सकते हैं बच्चों यह सिक्का आपको बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा है। अब हम एक काम करते हैं इस बरतन में पानी डाल कर देखते हैं। मैं इस बरतन में पानी डालती हूं। धीरे-धीरे हम इस बरतन में पानी डालते जाएंगे। क्या भी भी आपको इस सिक्का दिख रहा है हम इसमें और पानी डालते हैं अरे वाह आप देख सकते हैं बच्चों आपको सिक्का दिखाई देने लगा तो बच्चों आपने देखा जैसे ही मैं इस बरतन में पानी डालती हूँ यह सिक्का आपको नजर आता है पता है ऐसे क्यों हुआ ऐसा इसली हुआ योकि इस बरतन में जब हम पानी को डालते हैं तो इस सिक्के का अभासी प्रतिविम इस सिक्के के ऊपर बनता है और हम जानते हैं कि अभासी गहराई वास्तवी गहराई से कम होती है जिसके कारण इसका प्रतिविम आपके आँखों पर बनता है है न मज़िदार तो आप भी इस प्रयोकर जरूर अपने घर में करें